प्रभुषी क्रिश्न सुनो सुनो भक्तो ये अध्भुत गाथा कंस के कारावा समेजन में ये शुदानन्दन जग में आई एकनई प्रभात मत्रान करिथी अंधकार में कंस का आतन्ख था हर द्वार में देव की मा के गरभु में थे क्रिश्ना सभी देवता कर रहे थे इंतजार में अस्तमी की राच थी खोर अंधियारी जनम हुआ जब मुर लिधर त्यारे का जोती फैल गई और हर्श हुआ मुपंद का जनम था इस संसार में देव की के आचर में था लालन वसुदेव के हाखों में थी मुसका कंस के भय से थर थर का पता था हर कोई सोच रहा था क्या होगा अंजाम फिर आया आकाश वानी का संदेश ले जाओ इसे नंद के द्वार यमुना की धारा भी हो गई शांत कंहिया के जनम से खुश था संसार वसुदेव ने बांद लिया कंहिया को अपने आचल में छिपा लिया प्रभु को यमुना पार कर पहुचे गोकुल नंद के घर में साफ दिया प्रभु को यसो दामा के आचल में ठले गोपाल ने धर्ती को किया पावन माखन चोरी को पियो संग रास रचाया स्री कृष्ण ने गोपल में सभी को हरशाया वो पालूप वो मुरली की धुन हर कोई जूम उठारास में नंहे काना के लीलाओ की कथा सुन सुन हर भक्त हो गया दिवाना कंच का अंत करने को आए कृष्ण ने अपने लीला को रचाया मट की फोरी माखन चुराया हर गोपी का मन मोह लिया पाल लीला में ही बसा संसार कृष्ण ने सब का किया पुथार माय शोदा ने देखा पभु का विरत रूप जब उन्होंने मुखोला अपने वाल रूप में नंद लाल ने जद को दिखाया प्रेम और भक्ती का असली अर्थ दुष्टो का संहा धर्म की स्थापना यही था उनका जीवन का लक्ष गंस ने भेजा अने को आस सभी का स्री कृष्ण ने किया सम्हा बाल कृष्ण ने दिखाया अपनी महिमा हर कोई चूम उठावन की लिलापन